बांसूर में आए दिन अपराधी घटनाएं थमने का नाम नहीं ले रही बांसूर में हर सोरा चोक पर जम्मेनी विवाद को लेकर फाइरिंग हो गई गनिमत ये रहे कि किसी के हताथ होने के इसमें सूचना नहीं मिली है बदमाश दो गाड़ियों में फरकर आये और आते ही बदमाशों ने आठ राउंड फाइरिंग कर दी वहीं जाते समय सड़क किनारे खड़ी गाड़ी को भी टक कर मारते हुए बदमाश फरार हो गई जिससे बांसूर में भैका माहूल हो गया सारी घटना बांसूर गराम पंचायत के कैमरे में कैद हो गई देखा जाए तो बदमाशों का आतंग बांसूर में लगातर जारी है ऐसी घटनाओं को रोकने में पुलीस नाकाम सावित हो रही है बताया जा रहा है कि सारी बारदा जमीनी विवात को लेकर हुई वहीं दूसरी और से भी पत्थर बाजी की गई इस से पूरे बांसूर शेतन में भै का माहौल बन गया इस घटना में एक वेक्ती भी घायल हुआ जिसके सिर में चोट लगी है तेज गती से अचानक रोख के और उन्हें तुरह तमसे मारफित सुन करती और आते ही तब से कम जाता तो आठ नो फायरे उन्होंने अपने ख़तों से उनके पास सब के पास करीब-करीब कटे कि और उन्होंने आजा दून्द फायरिंग करी और पत्थर फेंके और लग्ष तो लग्ष से मेरे भी आपे चोटाइगी कि यह दिखने के अपने कि यह आपके चोटाइगी